हेलो दोस्तों, मैं आपका फ्रेंड सतीश, आज की नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके सामने कैनन की एडवांस 4245 सीरीज की मशीन के बारे में डिस्कस करूंगा और उसका Full Review दूंगा कि ये मशीन काम कैसे करती है और इसके कुछ पार्ट्स के नाम भी बताऊंगा और बेसिक जानकारी भी दूंगा। मशीन कुछ इस प्रकार की दिखती है, आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे होंगे। ये पूरी मशीन इस प्रकार की दिखती है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करके मैं आपको इस मशीन के बारे में बताता हूँ और इस मशीन से इंट्रोड्यूस कराता हूँ। चलिए तो हम शुरुआत करते हैं। दोस्तों इस मशीन में सबसे ऊपर ये है ADF। Starting यहीं से करते हैं। जब हमें फ़ोटोकॉपी करनी होती है तो मल्टीपल पेजेस होते हैं हमारे पास ज़्यादा, तो हम इस ADF का यूज़ करते हैं। और यह है ADF के अंदर के पार्ट्स, यह है फीडर। अगर हमें फ़ोटोकॉपी करनी होती है तो हम डॉक्यूमेंट्स को यहाँ इंसर्ट करते हैं। कुछ मैं आपको अभी डॉक्यूमेंट्स लगा के दिखाता हूँ। जैसे कि हमारे पास ये पेपर हैं और ऐसे कई सारे पेपर हैं, तो हम फ़ोटोकॉपी करने के लिए उनको ऐसे इंसर्ट करेंगे और जो भी बेसिक डिटेल है हम स्क्रीन पे अपना सेटिंग करके अपना काम चालू करेंगे। उसके बाद मैं आपको आगे बताता हूँ। ADF के बाद है स्कैनर। अगर कोई एक दो डॉक्यूमेंट होते हैं और हमें ADF से स्कैन नहीं करना है तो हम यहाँ स्कैनर पर रख के फ़ोटोकॉपी कर सकते हैं। आप जो देख पा रहे हैं ये इतना बड़ा जो कांच दिख रहा है ये स्कैनर ही है। और जब हम ADF से फ़ोटोकॉपी करते हैं तो ADF से स्कैनर यहाँ से डॉक्यूमेंट को स्कैन करता है, इस जगह से डॉक्यूमेंट को स्कैन करता है। बाकी अगर मैनुअली हम ADF को उठा के स्कैनर से फ़ोटोकॉपी करते हैं तो इस एरो से टच करके हमें डॉक्यूमेंट को रखना होता है और ADF को डाउन करना होता है। बाकी जो भी जनरल सेटिंग है हम स्क्रीन से अपने अनुसार सेटिंग करके प्ले बटन को प्रेस करेंगे तो फोटोकॉपी यहाँ आउटपुट निकल आएगा। बाकी नीचे चलें तो ये आउटपुट ट्रे यही है। मेरी इस मशीन में सॉर्टर यूनिट लगी हुई है, ये सॉर्टर यूनिट है। बाकी और मशीनों में ये नहीं होती है, बाकी अपनी सुविधा अनुसार हम लगा सकते हैं। सॉर्टर यूनिट के अंदर आप देखो, मैं खोल के बताऊंगा, इसमें स्टेपलर यूनिट भी होती है, तो ऑटोमेटिक जो डॉक्यूमेंट होता है हमारा स्टेपल होके निकल के आ जाता है। मैं आपको स्टेपलर यूनिट निकाल के दिखाता हूँ। इनमें आप देख पा रहे होंगे ये पिंस इंसर्ट हैं, मैं आपको दिखाता हूँ अच्छे से। ये पिन लगी हुई है, आप देखो इनमें आपको दिखाई दे रहा होगा। तो स्क्रीन पर सेटिंग करके हम अपने डॉक्यूमेंट को बाय डिफ़ॉल्ट स्टेपलर करके भी निकाल सकते हैं।
बाकी जो हम फोटोकॉपी करते हैं वो यहाँ आउटपुट निकलता है। बाकी ये इसकी आउटपुट ट्रे है, हम इसको अपने अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी ये मशीन को नीचे पार्ट्स के बारे में बात करते हैं तो ये है हमारी हॉपर यूनिट। हॉपर यूनिट का ये है ढक्कन है बाहर, इसको ज़रा सा प्रेस करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। और ये हमारी ये हॉपर बोतल है, इसमें टोनर भरते हैं कलर, इसको ज़रा सा घुमा के प्रेस करेंगे तो ये बाहर आ जाएगी। बाकी इसके बाद हम आगे बात करते हैं तो ये हमारा फ्रंट डोर है, ये इसको बोलते हैं। ये पूरा इतना बड़ा फ्रंट डोर है, यहाँ पे ज़रा सा हाथ लगाओगे आप तो ये बाहर आ जाएगी। इसको ओपन करते ही आप देखोगे ये वेस्ट टैंक है। जो भी हमारा फोटोकॉपी होके वेस्ट होता है ना, वो इसमें कलेक्ट होता है। इसको निकालोगे आप तो इसको ज़रा सा ऊपर ऐसे सीधा करोगे तो ये बाहर आ जाएगी बोतल। इसको साइड में रख देते हैं। बाकी इसके नीचे मैं आपको दिखाऊं तो ये है हमारी ड्रम यूनिट। ड्रम यूनिट को आपको निकालना है तो पहले इसको हमें डीपी को इससे अलग करना पड़ेगा। तो इसको नीचे आप जैसे ही करेंगे तो ये डीपी अलग हो जाएगी। तो आप जैसे ही इसको यहाँ टर्न करोगे तो ये डीपी ड्रम यूनिट से अलग हो जाएगी। और ज़रा सा आप ऐसे दो उंगलियों को अंदर डालोगे और इसको बाहर की तरफ प्रेस करोगे। इस साइड डोर भी खोलना भूल गए फ्रेंड, इस साइड डोर को भी हमें खोलना पड़ेगा। इस साइड डोर को आप ज़रा सा बाहर निकालोगे और डीप इसको ऐसे प्रेस करके बाहर खींचोगे तो ये ड्रम यूनिट हमारी बाहर आ जाएगी। इसमें ये हमारा ड्रम लगा हुआ होता है, इसको हम OPC drum बोलते हैं। और ड्रम के ही जस्ट बिल्कुल कांटेक्ट में होता है PCR हमारा प्राइमरी चार्जिंग रोलर। आप देख पा रहे होंगे ये ब्लैक कलर का रोलर लगा है, इसको हम PCR बोलते हैं। और इसी के जस्ट नीचे हमारी ब्लेड भी होती है जो इस ड्रम के कांटेक्ट में होती है। मैं आपको दिखाता हूँ, बिल्कुल यहाँ नीचे लगी होती है इसके, ऐसे सीधे में ब्लेड लगी होती है जो कि हमारे ड्रम को क्लीन करती है, क्लीन करने का काम करती है। बाकी इसके अंदर मैं आपको डीपी दिखाता हूँ जो डेवलपर यूनिट होती है। आप नीचे देख पा रहे हैं तो ये हमारा जो ब्लैक कलर का जो रोलर दिख रहा है इसको हम डीपी बोलते हैं। मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो रोलर लगा है मैं आपको इस पर हाथ फेर के दिखाता हूँ, इस पर टोनर चिपका हुआ है। ये देखो, देखो हाथ में टोनर लगा है। और ये डीपी सीधी वहाँ गियरों से कनेक्ट होती है जो मशीन चलने के बाद रोटेट करती है। तो ये हमारी डीपी है। और डीपी के बाद मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि साइड डोर खुला है तो मैं आपको यहाँ साइड डोर के बारे में भी इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। जैसे कि साइड डोर बेसिकली यहाँ ऐसे ही लगा होता है और ये बटन है, इसको प्रेस करोगे और ज़रा सा बाहर खींचोगे तो ये साइड डोर भी <coughs> ओपन हो जाएगा। साइड डोर में आप सामने ही देख पा रहे हैं, ये फिक्सिंग यूनिट है जो हमारे प्रिंट को गर्म करके पेपर पे परमानेंटली पेस्ट करती है। तो ये है हमारी फिक्सिंग यूनिट जो हीट होती है और हीट होके हमारे प्रिंट को यहाँ से आउटपुट, ये आउटपुट ट्रे है वहाँ जाके कनेक्ट है, तो ये आउटपुट हमारा वहाँ आगे निकल आता है। और साइड में ही देखोगे आप तो ये भी हमारे साइड डोर ही है, इनमें सेंसर्स वगैरह अंदर काफ़ी लगे होते हैं। जैसे कि अब मैं आपको खोल के दिखाऊं तो ये हमारे पिकअप रोलर वगैरह हैं, ये नीचे दिख रहे हैं आपको। और ये सेंसर है, ये सेंसर लगे हुए हैं, ये आपको दिखाऊं। ये ऐसे ही डोर बंद करते हैं, ये इसके कॉन्टैक्ट में आ जाता है तो ये वर्किंग करने लगते हैं। ये नीचे भी ये साइड डोर ही है, इसमें भी सेम ही प्रोसेस सब। सेंसर, एक सेंसर ये लगा हुआ है, एक सेंसर इसके नीचे ये है, और ये पूरा सेम पिकअप रोलर ही होते हैं। और बाकी अगर देखा जाए तो एक तरह से ये पूरी ही यहाँ से ये पूरी लगी हुई ये पूरी पिकअप यूनिट होती है। जब कभी ये ख़राब होती है तो हमें इसको रिपेयर करना पड़ता है। तो ये अभी हम साइड डोर इसको लगा देते हैं। और मैं आपको साइड डोर के बारे में बताऊं तो ये हमारी डुप्लेक्स यूनिट है। यहाँ से हमारा पेपर अगर हम आगे पीछे बोथ साइड प्रिंट करते हैं तो ये यहाँ से ऐसे आता है, फिर यहाँ फिक्सिंग यूनिट में कॉन्टैक्ट में फर्स्ट साइड का प्रिंट पेस्ट करके अच्छे से वापस यहाँ से रिटर्न होता है और फिर इसमें से दोबारा जाकर इसमें फिक्सिंग यूनिट से होते हुए बाहर हमारा आउटपुट ट्रे पे पहुँचता है। बाकी अब मैं आपको आगे ले चलता हूँ। ये हमने साइड डोर को बंद कर दिया। साइड डोर बंद करने के बाद जो कि हमने अपना ड्रम यूनिट निकाल रखा था तो वो ड्रम यूनिट हम इसमें वापस इंसर्ट कर देते हैं। ड्रम यूनिट इंसर्ट करने के लिए डोर हमें वापस खोलना पड़ेगा। थोड़ा सा डोर खोल के अपना ड्रम यूनिट इसमें इंसर्ट कर देते हैं। इसको अच्छे से प्रेस करेंगे और ये लॉक करेंगे इसको, जो कि डीपी कॉन्टैक्ट में आ जाएगी। उसके बाद हमें इसमें बेस्ट काउंटर लगाना है। जो टैंक है हमारा बेस्ट टैंक, वो हम इसमें रख देंगे और इसको लॉक करेंगे और इसको लॉक कर देंगे अच्छे से और फ्रंट डोर को बंद कर देंगे। फ्रंट डोर को बंद करने के बाद हम यहाँ इसका साइड डोर भी बंद कर देंगे। साइड डोर बंद करने के बाद बाकी अब मैं आपको नीचे ले चलूँ तो ये नीचे इस मशीन की चारों ट्रे हैं। ये ट्रे नंबर फर्स्ट है, ये सेकंड है, वो थर्ड है और सबसे नीचे फोर्थ है। फर्स्ट ट्रे में हम अपना पेपर मैं आपको दिखाऊं, फर्स्ट ट्रे में हमारा बेसिकली लीगल ही लगा होता है। आप अपनी सुविधा अनुसार जो भी लगाना चाहें पेपर लगा लीजिए, लेकिन इसमें A3 नहीं आएगा दोस्तों, क्योंकि ये ट्रे थोड़ा छोटा होता है। यहाँ आप देख पा रहे हो साइड में इतना गैप है, तो ये ट्रे थोड़ा छोटा होता है पहला। बाकी आप दूसरी, तीसरी, चौथी ट्रे में A3 paper लगा सकते हो। बाकी ये जो है ये इसके एडजस्ट रोलर होते हैं, जो भी हमें पेपर लोड करना है तो हम इनको आगे पीछे करके एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि अभी मैं पेपर हटा के दिखाऊं तो उनमें नीचे पेपर के नाम भी लिखे होते हैं। जैसे हम जो पेपर लोड करना चाहें, जैसे कि ये लाइन दिख रही है यहाँ तक A4R होता है। उसके बाद ये है LGL legal size होता है, जिसको कुछ लोग FS भी बोलते हैं, हमारे यहाँ लीगल बोला जाता है। बाकी इसके नीचे ही जस्ट सेकंड ट्रे है, जिसमें हम बेसिकली A4 paper लगा के रखते हैं। बाकी इसमें आप देखोगे तो यहाँ साइड में कम जगह है, इसमें ज़्यादा थी, तो यहाँ हम इसमें A3 paper बना सकते हैं। बाकी बेसिकली ये भी चारों ट्रे सेम ही होती हैं, इनको भी हम आगे पीछे करके एडजस्ट कर सकते हैं। मैं आपको बाकी और ट्रे दिखाऊंगा। ये तीसरी ट्रे है हमारी, जिसमें A4R paper लगा हुआ है। आपको मैं अच्छे से दिखाता हूँ। ये हमारा इसमें A4R paper है। बाकी जो हमारा A3 paper है वो हमने सबसे लास्ट ट्रे में हम लगाते हैं, 4 नंबर की ट्रे में, जो कि काफ़ी कम यूज़ होता है, इसलिए हम 4 नंबर में लगा के रखते हैं। अभी पेपर ख़त्म हो गया इसलिए इसमें पेपर है नहीं, लेकिन फिर भी आप देख पा रहे होंगे कि इसका जो साइज़ बना हुआ है गाइड रोलर से, वो आप देख पा रहे हो बिल्कुल A3 का ही है। 11 बाई 17 हमारा A3 paper होता है। ये देखिए, अब ये हमारा 4 नंबर का ट्रे है। बाकी अब मैं इसके बारे में आपको यूज़ करके बताता हूँ, उसमें दो चार आपको फ़ोटोकॉपी भी करके बताता हूँ। चलिए दोस्तों, तो मैं मशीन को चालू करता हूँ। अभी वैसे चालू ही है, बस एनर्जी सेविंग मोड पर है। हम इसको एनर्जी बटन को प्रेस करेंगे तो मशीन चालू हो जाएगी। मशीन का welcome page इस तरह का होता है। बाकी इसमें आप काफ़ी सारे काम भी कर सकते हैं। फ़ोटोकॉपी के अलावा फैक्स कर सकते हैं, स्कैन करके अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ स्टोर कर सकते हैं और ये सेंड भी कर सकते हैं। ये है स्टोर करने के लिए ऑप्शन। अगर आप पेन ड्राइव लगाना चाहें और स्कैन करना चाहें तो यहाँ साइड में USB port है, ये बना USB का सिंबल, और ये साइड में देखोगे आप तो ये है USB port.
उसके बाद फ़ोटोकॉपी हमें जनरली करनी है तो हम कॉपी के बटन पर क्लिक करेंगे और बाकी जो हमने अपने चारों ट्रे में साइज़ बना रखे हैं वो हमें स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएंगे। जैसे कि अभी फर्स्ट ट्रे पर मैं आपको बताऊं तो फर्स्ट ट्रे हमने अभी गाइड रोलर आगे पीछे किए थे तो वो साइज़ मिसमैच हो गया है, तो अब कुछ अभी 8 के आ रहा है। बाकी सेकंड में A4 है, थर्ड में A4 आ रहा है और फोर्थ में हमारा A3 है। अभी हम आपको A4 पर फ़ोटोकॉपी करके दिखाएंगे। तो अभी हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और कोई भी एक डॉक्यूमेंट ले लेते हैं जिसकी हम फ़ोटोकॉपी करेंगे। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, ये हमारे पास डॉक्यूमेंट है जिसकी हम फ़ोटोकॉपी करेंगे। तो मैं फ़ोटोकॉपी आपको मैनुअली करके दिखाता हूँ, फिर आपको ADF से भी करके दिखाऊंगा। जैसे कि हमें अगर फ़ोटोकॉपी करनी है तो उस रोलर से हमें एरो से हमको अपने डॉक्यूमेंट को टच करके रखना पड़ेगा। बाकी ये भी स्कैनर पर भी साफ साफ मेंशन है कि कहाँ आपका A4 है, कहाँ पर ख़त्म हो रहा है। देखो आप यहाँ पर भी A4 finish हो रहा है, तो हमारा जो पेपर है डॉक्यूमेंट ऐसे नहीं निकला होना चाहिए आगे पीछे, वरना यहाँ से कट जाएगा। तो हमें इस एरो से टच करके रखना है और ADF को डाउन करना है। बाकी जो भी हमें पेपर सेलेक्ट करना था वो हमने 2 नंबर कर ही लिया था। बाकी हमें लाइट डार्क और आगे पीछे जो भी करना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। हमारा डॉक्यूमेंट अभी सिंगल साइड है तो हम आगे पीछे वाले ऑप्शन को कैंसिल करते हैं। बाकी हमें अगर कुछ डार्क करना है तो यहाँ से हम लाइट डार्क अपने अनुसार कर सकते हैं। और इसमें एक एडजस्ट का ऑप्शन भी होता है जो बैकग्राउंड पर वर्क करता है। अगर किसी डॉक्यूमेंट में आपके बैकग्राउंड है थोड़ा हल्का हल्का कालापन है तो उसको आप यहाँ से लाइट करके उसको एडजस्ट कर सकते हैं। हमारे डॉक्यूमेंट में ऐसा कुछ भी नहीं है तो हम इसको यहाँ नॉर्मली पॉइंट में बढ़ा के रखेंगे, थोड़ा सा लाइट कर देंगे इसको और इसको हम थोड़ा सा डार्क करेंगे। ये टेक्स्ट पर वर्क करता है। अगर आपका मैटर पूरा टेक्स्ट है और इसको लाइट कर देते हो, उसको डार्क कर देते हो तो आपका टेक्स्ट अच्छे से आएगा, बैकग्राउंड बिल्कुल वाइट हो जाएगा। तो ओके करेंगे। बाकी हम प्ले बटन को प्रेस करेंगे तो आप देख पा रहे हो स्क्रीन पर फोटोकॉपी के लिए प्रोसेस हो जाएगी। जैसी फोटोकॉपी होगी, ये हमारी आउटपुट ट्रे है, यहाँ डॉक्यूमेंट डिलीवर हो जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये है हमारा फोटोकॉपी जो अभी हमने किया था। मैं आपको दिखाता हूँ ओरिजिनल भी निकाल के। अभी आप देख पा रहे हो कि साफ साफ कि ओरिजिनल में जो लोगो देख रहे हो कितना हल्का है और जो फोटोकॉपी निकली है उसमें लोगो काफ़ी अच्छा निकला है। तो हम ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं कि किसी भी कस्टमर की फ़ोटोकॉपी जो है काफ़ी लाइट है तो हम अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सकते हैं और उसको अच्छी बेटर सर्विस दे सकते हैं। जैसे कि अब हमारे पास 2 डॉक्यूमेंट हैं और ऐसे कई सारे डॉक्यूमेंट हैं, जैसे 50 सीट हैं, 100 सीट हैं, तो उनको हम यहाँ ADF से डाल के फ़ोटोकॉपी कर सकते हैं। यहाँ ADF बोलते हैं इसको। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट इंसर्ट करोगे, यहाँ सेंसर लगा हुआ है तो वो उसको पकड़ लेगा, कैच कर लेगा। बाकी जो हमें सेटिंग यहाँ करी है वही सेम करनी होती है ADF से भी, उसमें कोई चेंज नहीं है। बस सिंपली हमें अपना प्ले का बटन प्रेस करना है। प्ले का बटन जैसे ही प्रेस करोगे आप देखोगे यहाँ ADF ने पेपर लेना चालू कर दिया। ये दोनों पेपर स्कैन होके यहाँ आउटपुट ट्रे पर आ जाएंगे। जैसे कि अगर हमारा पेपर बड़ा है A4 size से तो हम यहाँ इसको एडजस्ट कर सकते हैं ट्रे से, तो हमारा पेपर जो है नीचे नहीं गिरेगा। तो ये हमारी दोनों फ़ोटोकॉपी आ गई। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमारी जो फ़ोटोकॉपी है वो भी देख सकते हो आप, काफ़ी अच्छी आई हैं, डार्क आई हैं। जो इनका एक ओरिजिनल था वो आप देख रहे हो लाइट है, और थोड़ा जो हमारा फ़ोटोकॉपी करके हमने डार्क निकाला था वो डार्क निकला है। उसी की हमने दोबारा फ़ोटोकॉपी करी तो ये थोड़ा और अच्छे से डार्क होकर निकल आया। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो, इस मशीन के बारे में हमने आज रिव्यू किया था। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। और बाकी अगर इस मशीन के बारे में आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मैं भी इस मशीन को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई। और इस मशीन की जो फ़ोटोकॉपी की क्वालिटी है वो काफ़ी और मशीनों से अच्छी है। तो ये हमारा फाइनल रिव्यू था। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.